कीवन में परोपकार से बड़ा कोई धर्म नहीं होता और अक्सर लोग कम ही परोपकार करते नजर आते हैं लेकिन अमेठी में एक सक्स हैं गुटू जिंग ये अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर हमेशा गरीब लोगों की मदद करते हैं चाहे वह गरीब बच्चा हो या पि खास बात या है कि ये किसी पदपे नहीं है लेकिन उसके बाद भी इनका जजबा कम नहीं हुआ जनपद अमेठी में ये अब तक हजारों परिवारों तक पहुँच चुके हैं और लगातार ये लोगों की मदद करते हैं वह अर्तमान समय में इन्होंने सिक्षा का आधिका बार घर पहुँचे इसके लिए बच्चों को किताबें और कापिया बाटने का काम सुरू किया है इसके साथ ही बच्चों को ये निशुलक कोचिंग भी दिलवाते हैं इसके लिए भी इन्होंने प्रबंद किया है आपको बता दें कि जनपद में इनका कार्मा बहुत जीजी से चल रहा है गुड़ू सिंग अपनी टीम के साथ हर घर तक पहुंच रहे हैं और बच्चों को ये चरूरत की चीज़ें दे रहे हैं बच्चों के साथ साथ ये सरदियों में लोगों तक कपड़े पहुंचाते हैं किसी को घर खाने की जरूत होई तो उसे खाना पहंचीत की तो बताया कि हमारी टीम के द्वारा यह पहल जा रहा है और तो लकटाटार कयी वर्षों से पहलब जारी हैं हम सबका उतेश्यों है कि हर घर बिविख्सित हो चाहे बच्चा हो यह बालक हो यह बाल Cornish का वहां सिक्छित हो सके और उसे शिक्छा का भीकार मिल सक और वहाँ अपना जीवन अपन बहतर कर सके। आईए इनके टीम के सदस्यों से ही जानते हैं कि किस प्रकार का काम गुडू सिंग द्वारा किया जाता है और ये लोग किस तरीके से काउं गाउं जाकर लोगों की मदद करते हैं। इसका खास करके खास कहां जाता है कैसे के आप लोग फांडेशन में जितने लोग जुड़े हैं और हम लोग सही योग मान के एक दूसरे से जो सही योग मिलता है उनी चीजों को इकठा करके और लोगों तक मदद पहुचाया जाता है इसका। हर एक गरीब बच्चों को जा करके इजुकेशन के बारे में बताया जाए उनको पढ़ाने के लिए उनको बूक, कौपी, पेंशन दी जाए उसके अलामा फांडेशन का एक काम और रह गया है जो अभी तक नहीं हो पाया है टीचर की विवस्ता हम लोग करेंगे जिससे की स सारा जो भी कारकेरम होगा वो फांडेशन के थुरू किया जाएगा और उसका कोई चार्ज बच्चों से नहीं लिया जाएगा